बीजेपी कहती है कि जब कुछ फोर्सफुल नहीं है कहते हैं, फिर भी जो है आप क्यों बीजेपी कवर्लमेंट को इतना सब कह रही हैं? तब तो एक हमको समझGenा है कि यह जो फोर्स कंवर्जन है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो जिस रिलीजन को मैं प्रैक्टिस करना चाती हूं, जिस गॉड unmंja मैं बिलीव करना चातीए, वो मेरा डिजीजन है सरकाifer काको कुछ भी लेना देना नहीं उसमें, एक भी केस नहीं है कोंजो बोल ये SOG जो कोई भी आ तकर बोल रहा है कि मुझे फोरसिबली कंवर्शन के लिए कुछ भी एक लॉक के लिए कोई भी ज़रूरत नहीं है अब दै क्टि है कि ये फोरसिबल कंवर्शन के नम पर बहुत सारा हेट시 यह सिर्द्पे दर्म के वह रीजन के लिए जाकर लोगों को आटाक आट अटाक हो रहे हैं गर के अंधर जाकर वह बजरंगल रह्यव हो यहीं है और क्रिश्टियन के गर के अंदर जाकर टारगेट और हरास्ट करने के लिए अगर फोर्स का कुछ है तो जो अभी लाउ है इंडियन पिनल कोर्ड में फोर्स का कुछ भी है तो उसके उनके वहां से आक्शन ले सकते हैं कोई भी लाउ का ज़रूरत ही नहीं है अगर हम देखते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स है हमारे करनाटक में अनेंप्लाइमेंट बहुत ज्यादा है इंफलेशन बहुत ज्यादा है उसके उपर क्या सरकार कर रहे हैं वो सब कुछ चोड़ कर ये हेट्रेट जो स्प्रेड करने के लिए प्रहत्न कर रहे हैं वो पूचना चाहते हैं किसी भी उनके मदर से पूचा कि वो फोर्स कन्वर्जन था वो एममेले कॉन है मदर का फोर्स के बारे में बात करने के लिए यही प्रावलम है लोगों सोचते हैं कि महिले को दिमाग नहीं है उनका सोच नहीं है जो महिले जिन गॉड में बिलीव करना चाहते हैं क्या दर्म में प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो कोई दूसरा आकर बोलेगा क्या पिता चोटे होने से पिता बोलेगा उसके बाद बेटा बोलेगा ऐसा हुआ है कोई भी आक जाकर पूचे है क्या उनके मदर को उनको क्या चा कोई भी बोला है है तो कन्वेट होगे तो उनके तो प्रोब्लम यह किया रज सभी इनन के लिए को समझना पड़ेगा कि यह जो बन रहा है और में लोग जाए कोई प्रेय kay के टाइम में मार पीट करते है यह लोग ने से आप लोगं क्या लगता है और बढ़ जाएगा ब्लतकुल बढ़ जाएगा और विट बढ़ वो हमने वो सब कुछ एक भी केस ऐसा नहीं आया है लेकिन अभी तक आप लोग के नॉलेज में जहां भी फोर्स फुली जाके प्रेयर को रोका गया है कोई एक्शन होता हुआ पुलिस से नजर आया है आपका हम जो देखे हैं कि ज्यातातर केसे में पॉलीस पास्तर के उपर या जो बिलीवर्स है उनके उपर केस लवाए है यह हमको पूछना पड़ेगा उनके उपर ही मारपीट हुआ है उनके उपर क्यों केस डाले है अभी शनिवार को देखे कोलार में एक इंसिडेंट हुआ उपनली बोल रहे हैं कि हमने स्टॉप किया हमने वो रिलिजियस बुक्स को बर्न किया उपनली बोल रहे है वीडियो में है पॉलीस ने कुछ केस डाला है उनके उपर वो पूछना पड़ेगा आमको तो यह किलियर कट आपको नजेर आता है कि जो गवर्मेंट प्रिजिन गवर्मेंट है इस टाइप के हरकते को सपोर्ट कर रहे हैं एक तो है कि यह जो हरकते नहीं यह तो हेट क्राइम्स है वो बहुत ज्यादा हो गये हैं पिछले यह साट या नॉमन इस साल बहुत ज्यादा हो गये हैं मुस्लिम्स के उपर, क्रिस्टियन्स के उपर, धलित्र के उपर बहुत ज्यादा हो गया है और ज्यादातर केस नहीं हो रहा है अभी तक सरकार ने कोई strong stand भी नहीं लिया सुप्रीम कोट ने बहुत clearly बोला है तैसीन पुनावाला के judgment में कि ऐसा केस में सुप्रीम कोट सरकार का constitutional obligation है कि वो immediately ऐसे जो vigilantism जो बोलते हैं वो कर रहे हैं उनको stop करने के लिए उनका immediate responsibility है immediately F.I.R. डालना है और अगर पोलिस F.I.R. नहीं डालते हैं पोलिस को उपर केस डालना है वो सुप्रीम कोट ने बोला है पर अभी तक कोई भी सरकार इसके बारे में कुछ भी नहीं कर रहा है तो इसलिए हम बोल रहे हैं पहला ये जो कानून है जो आप बिल जो आप introduce करना चाहते हैं वापस लेना है और तैसीन पुनावाला का judgment है तुम्बा वो उसको implement करना है solution क्या देखता है? solution तो में, solution तो अभी है कि हम सब लोगों को एक साथ आकर सरकार को बोलना है कि आप समविदान के जो मूल्य है उसको protect करो वो वो solution है, सब लोगों को आकर सरकार अगर समविदान नहीं मनेगा तो हम को force करके समविदान मानना है हमको बोलना है तो आप इस टाइब का awareness देते हैं तो क्या public आप लोगों के support में आती हैं? बिल्कुल, बिल्कुल, public देख सकते हैं कि क्या real issues क्या है अभी, real issues है unemployment का, real issues है inflation का, वो देख सकते हैं, ये hatred का जो है, वो issue नहीं है, वो जो ऐसा try करें, वो बिल्कुल मानते हैं झाल झाल